हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं प्रकाशिक तंतु क्या होता है, ऑप्टिकल फाइबर क्या होते हैं। आजकल प्रकाशिक तंतुओं का श्रव्य तथा दृश्य संकेतों को लंबी दूरी तक संचारित करने के लिए व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर जो है, प्रकाशिक तंतु जो हैं, आजकल इसका उपयोग जो है श्रव्य या फिर दृश्य संकेतों को लंबी दूरी तक भेजने के लिए इसका यूज किया जाता है, ऑप्टिकल फाइबर का यूज किया जाता है। ठीक है, यहाँ देखें, यह आपका एक प्रकाशिक तंतु है जिसके अंदर प्रकाश को जब भेजते हैं तो वह अंदर टकराता हुआ अपने गंतव्य तक पहुंच जाता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, कम ऊर्जा खर्च होती है। जब प्रकाश किसी प्रकाशिक तंतु में चलता है तो इसमें क्रमिक और पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता रहता है। ठीक है, आजकल प्रकाशिक तंतुओं का श्रव्य तथा दृश्य संकेतों को लंबी दूरी तक संचारित करने के लिए, भेजने के लिए व्यापक रूप से यूज किया जाता है। प्रकाशिक तंतुओं में भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना का उपयोग किया जाता है। प्रकाशिक तंतु उच्च गुणता के संयुक्त कांच क्वार्ट्ज तंतुओं से रचित किया जाता है। प्रकाशिक तंतु जो है वह उच्च क्वालिटी के संयुक्त कांच क्वार्ट्ज तंतुओं से तैयार किया जाता है। प्रत्येक तंतु में एक कोर और एक क्लेडिंग होता है। एक कोर होता है, एक क्रोड होता है और एक आच्छद होता है। प्रत्येक तंतु में एक क्रोड और एक आच्छद होता है। क्रोड के पदार्थ का अपवर्तनांक आच्छद के अपवर्तनांक की तुलना में अधिक होता है। क्रोड के पदार्थ का अपवर्तनांक जो होता है वह आच्छद के अपवर्तनांक की तुलना में अधिक होता है। ठीक है, तो प्रकाशिक तंतुओं में भी पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना का उपयोग किया जाता है। प्रकाशिक तंतु जो हैं उच्च गुणता के संयुक्त कांच क्वार्ट्ज तंतुओं से तैयार किए जाते हैं। प्रत्येक तंतु में एक क्रोड और एक आच्छद होता है। क्रोड के पदार्थ का अपवर्तनांक आच्छद के अपवर्तनांक की तुलना में अधिक होता है। जब प्रकाश के रूप में कोई संकेत, ठीक है, जब प्रकाश के रूप में कोई संकेत उचित कोण पर तंतु के एक सिरे पर दृष्ट होता है, ठीक है, जैसे यहाँ आप देखें फिगर में, यह उचित कोण पर तंतु के सिरे पर प्रवेश कर रहा है। जब प्रकाश के रूप में कोई संकेत उचित कोण पर तंतु के एक सिरे पर दृष्ट होता है तब यह उसकी लंबाई के अनुदिश बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तित होता है और अंततः दूसरे सिरे से बाहर निकल जाता है।
क्योंकि प्रत्येक चरण में, प्रत्येक चरण में प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। प्रत्येक चरण में क्या हो रहा है? क्योंकि प्रत्येक चरण में प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, इसलिए प्रकाश संकेत की तीव्रता में कोई विशेष हानि नहीं होती है। ठीक है, प्रत्येक स्टेप में, प्रत्येक चरण में पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो रहा है, इसलिए प्रकाश के संकेत की तीव्रता में कोई विशेष हानि नहीं होती है। प्रकाश तंतु इस प्रकार बनाए जाते हैं कि एक ओर आंतरिक पृष्ठ पर परावर्तित होने के पश्चात दूसरे पृष्ठ पर प्रकाश क्रांति कोण से अधिक कोण पर आपतित होता है। क्रांति कोण से अधिक कोण पर आपतित होता है जिससे परावर्तन हो सके। प्रकाश तंतु इस प्रकार बनाए जाते हैं कि एक ओर के आंतरिक पृष्ठ पर, एक ओर के आंतरिक पृष्ठ पर परावर्तित होने के पश्चात दूसरे पृष्ठ पर प्रकाश क्रांति कोण से अधिक कोण पर आपतित होता है। यहाँ तक कि तंतु में मुड़ाव होने पर भी प्रकाश तंतु के भीतर उसकी लंबाई के अनुसार सरलतापूर्वक गमन कर सकता है। इस प्रकार एक प्रकाश तंतु जो है प्रकाशिक पाइप अर्थात लाइट पाइप के रूप में उपयोग किया जाता है। तो आप देख रहे हैं कि अगर तंतु में मुड़ाव भी होगा, मुड़ाव भी होगा तब भी प्रकाश तंतु के भीतर उसकी लंबाई के अनुदिश आसानी से वह गमन कर सकता है। इस तरह से प्रकाश तंतु जो है प्रकाशिक लाइट के रूप में यूज किया जाता है। प्रकाशिक तंतुओं के बंडल, प्रकाशिक तंतुओं के बंडल अर्थात गुच्छ का कई प्रकार से उपयोग किया जाता है। ऑप्टिकल फाइबर का यूज जो है कई प्रकार से किया जाता है। प्रकाशिक तंतुओं का बड़े पैमाने पर विद्युत संकेतों, जिन्हें उचित ट्रांसड्यूसरों द्वारा प्रकाश में परिवर्तित कर लेते हैं, के प्रेक्षण और अधिग्रहण में उपयोग किया जाता है। को भेजने में और उनको अभिग्रहण करने में यूज किया जाता है। ठीक है, प्रकाशिक तंतुओं के बंडल का कई प्रकार से उपयोग किया जाता है। प्रकाशिक तंतुओं का बड़े पैमाने पर वैद्युत संकेतों, जिन्हें उचित ट्रांसड्यूसरों द्वारा प्रकाश में परिवर्तित कर लेते हैं, के प्रेक्षण को भेजने के लिए तथा को ग्रहण करने में उपयोग किया जाता है। स्पष्ट है कि प्रकाशिक तंतुओं का उपयोग प्रकाशीय संकेत प्रेक्षण के लिए भी किया जाता है। जैसे इन्हें आंतरिक अंगों, इंटरनल ऑर्गन, जैसे कि ग्रसिका, आमाशय, आंत के दृश्य अवलोकन के लिए लाइट पंप के रूप में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो शरीर के अंदर के भागों को देखने के लिए भी इसका यूज लाइट पंप के रूप में किया जाता है। आपने सामान्य रूप से उपलब्ध महीन प्लास्टिक, महीन प्लास्टिक तंतुओं से बने सजावटी लैंप देखे होंगे। महीन प्लास्टिक तंतुओं से बने सजावटी लैंप आपने देखा होगा।
इन प्लास्टिक के तंतुओं के स्वतंत्र सिरे पर एक फव्वारे जैसी संरचना बनती है। ठीक है, कभी भी मेले बाजार में गए होंगे तो इस तरह से आपको प्लास्टिक के तंतु बिकते हुए मिलेंगे। जब इसको जलाते हैं तो आप देखेंगे कि स्वतंत्र सिरे पर एक फव्वारे जैसी रचना बनती है। इन तंतुओं का दूसरा सिरा जो है एक लैंप से जुड़ा होता है। इन तंतुओं का दूसरा सिरा एक विद्युत लैंप से जुड़ा होता है। जब लैंप के स्विच को ऑन करते हैं तो प्रकाश प्रत्येक तंतु के नीचे से चलता हुआ इसके स्वतंत्र सिरे की नोक पर एक प्रकाश बिंदु के रूप में दिखाई देता है। इस प्रकार के सजावटी लैंपों के तंतु प्रकाशिक तंतु हैं। ठीक है, इस तरह के सजावटी लैंपों के जो तंतु होते हैं वे क्या होते हैं? प्रकाशिक तंतु होते हैं। प्रकाशिक तंतुओं के निर्माण में प्रमुख आवश्यकता, प्रकाशिक तंतुओं के निर्माण में प्रमुख आवश्यकता यह है कि इनके भीतर लंबी दूरियाँ तय करते समय प्रकाश का अवशोषण बहुत कम होना चाहिए। प्रकाशिक तंतुओं के निर्माण में प्रमुख आवश्यकता यह है कि इनके भीतर लंबी दूरियाँ तय करते समय प्रकाश का अवशोषण बहुत कम होना चाहिए। इसे क्वार्ट्ज जैसे पदार्थों के शोधन और विशिष्ट विरचन द्वारा बनाया जाता है। ठीक है, इसे क्वार्ट्ज जैसे पदार्थों के शोधन और विशिष्ट विरचन द्वारा बनाया जाता है। सिलिका कांच तंतुओं में, सिलिका का अगर कांच तंतु हो, सिलिका कांच तंतुओं में एक किलोमीटर लंबे तंतु में प्रकाश के पंचानवे परसेंट से अधिक भाग को संचरित करना संभव है। सिलिका कांच तंतु में एक किलोमीटर लंबे तंतु में, सिलिका कांच तंतुओं में एक किलोमीटर लंबे तंतु में प्रकाश के 95 परसेंट से अधिक भाग को संचरित करना संभव है। इसकी तुलना में एक किलोमीटर मोटाई खिड़की, एक किलोमीटर मोटाई के खिड़की के कांच के ब्लॉक में जितने प्रतिशत प्रकाश का संचरण आप अपेक्षा करते हैं कीजिए। ठीक है, तो सिलिका कांच तंतुओं में आप देख रहे हैं कि एक किलोमीटर लंबे तंतु में प्रकाश के 95 परसेंट से अधिक भाग को भेजना संभव है। ठीक है, तो यह था आपका प्रकाश तंतु के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं जहां पे हम लोग गोली पृष्ठों और लेंस द्वारा अपवर्तन के बारे में पढ़ेंगे। Thank you.